C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है Kaksha-7 की गणित की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। अध्याय 10, Prayogik Jyamiti, पृष्ठ 209। 10.1 भूमिका। आप अनेक प्रकार के आकारों से परिचित हैं। आप पिछली कक्षाओं में इनमें से कुछ आकारों की रचना करना सीख चुके हैं। उदाहरणतः अब आप एक दी हुई लंबाई का रेखाखंड, एक रेखाखंड पर एक लंब Rekha, एक कोण, कोण का समद्विभाजक, एक वृत्त इत्यादि की रचना कर सकते हैं। अब आप समांतर रेखाएँ तथा कुछ प्रकार के त्रिभुजों को खींचना सीखेंगे। 10.2 एक दी हुई Rekha के समांतर उस बिंदु से होकर Rekha खींचना जो उस Rekha पर स्थित नहीं है। आइए एक क्रियाकलाप से प्रारंभ करें। आकृति 10.1। एक एक कागज की शीट लीजिए और इसे मोड़कर एक निशान बनाइए। यह मोड़ का निशान एक Rekha L को निरूपित करता है। 2. कागज को खोल लीजिए। इस कागज पर L के बाहर एक बिंदु A अंकित कीजिए। 3. इस बिंदु A से होकर जाता हुआ और Rekha L पर लंब एक मोड़ का निशान बनाइए। इस लंब का नाम AN रखिए। 4. अब बिंदु A से होकर इस लंब के लंबवत एक मोड़ का निशान बनाइए। इस नई लंबवत Rekha का नाम M रखिए। अब L M के समांतर है। क्या आप देख सकते हैं कि ऐसा क्यों है? पृष्ठ 210। यहाँ समांतर रेखाओं का कौन सा गुण या कौन से गुण यह कहने में सहायता कर सकता है या कर सकते हैं कि रेखाएँ L और M समांतर हैं। आप तिर्यक Rekha और समांतर रेखाओं से संबंधित गुणों में से किसी भी गुण का प्रयोग करके इस रचना को केवल Paimana यानी रूलर और परकार का प्रयोग करके कर सकते हैं। चरण 1। एक Rekha L और उसके बाहर स्थित कोई बिंदु A लीजिए। आकृति 10.21। चरण 2। Rekha L और कोई बिंदु B लीजिए और A को B से मिलाइए। आकृति 10.22।
चरण तीन, बिंदु बी को केंद्र मानकर और कोई सुविधाजनक त्रिज्या लेकर एल को सी पर और BA को डी पर प्रतिच्छेद करता यानी काटता हुआ एक चाप खींचिए। आकृति दस दशमलव दो तीन। चरण चार, अब ए बिंदु को केंद्र मानकर और चरण तीन वाली ही त्रिज्या लेकर AB को G पर काटता हुआ एक चाप EF खींचिए। आकृति दस दशमलव दो चार। पृष्ठ दो सौ ग्यारह। चरण पाँच, परकार के नुकीले सिरे को C पर रखिए और इसे खोलकर इस प्रकार समायोजित कीजिए कि पेंसिल की नोक D पर रहे। आकृति दस दशमलव दो पाँच। चरण छह, जी को केंद्र मानकर और परकार का खुलाव यानी ओपनिंग चरण पाँच वाला ही रखते हुए एक चाप खींचिए जो चाप EF को H पर काटे। आकृति दस दशमलव दो छह। चरण सात, अब AH को मिलाकर Rekha M खींचिए। आकृति दस दशमलव दो सात। ध्यान दीजिए कि कोण ABC और कोण BAH एकांतर अंतः कोण हैं जो परस्पर बराबर हैं, इसलिए M L के समांतर है। आकृति दस दशमलव दो एक से सात तक यहाँ दिखाई गई है। सोचिए, चर्चा कीजिए और लिखिए। एक, उपरोक्त रचना में क्या आप ए से होकर जाती हुई अन्य Rekha खींच सकते हैं जो एल के समांतर हो? दो, क्या आप इस रचना में इस प्रकार का परिवर्तन कर सकते हैं कि बराबर एकांतर अंतः कोण बनाने के स्थान पर बराबर संगत कोण बने? पृष्ठ दो सौ बारह। प्रश्नावली दस दशमलव एक। एक, एक Rekha मान लीजिए ए बी खींचिए और इसके बाहर स्थित कोई बिंदु सी लीजिए। केवल Paimana यानी रूलर और परकार का प्रयोग करते हुए सी से होकर ए बी के समांतर एक Rekha खींचिए। दो, एक Rekha एल खींचिए और एल पर स्थित किसी भी बिंदु पर एल पर लंब खींचिए। इस लंब Rekha पर एक बिंदु X लीजिए जो L से चार सेंटीमीटर की दूरी पर हो। X से होकर L के समांतर एक Rekha M खींचिए।
तीन, मान लीजिए L एक Rekha है और P एक बिंदु है जो L पर स्थित नहीं है। P से होकर L के समांतर एक Rekha M खींचिए। अब P को L के किसी बिंदु Q से जोड़िए। M पर कोई अन्य बिंदु R चुनिए। R से होकर PQ के समांतर एक Rekha खींचिए। मान लीजिए यह Rekha Rekha L से बिंदु S पर मिलती है। समांतर रेखाओं के इन दोनों युग्मों से क्या आकृति बनती है? दस दशमलव तीन, त्रिभुजों की रचना। इस अनुच्छेद को पढ़ने से पहले यह अच्छा होगा कि आप त्रिभुजों की अवधारणाओं, विशेष रूप से त्रिभुजों के गुणों और त्रिभुजों की सर्वांग समता वाले अध्यायों को याद करें। आप भुजाओं और कोणों के आधारों पर त्रिभुजों को वर्गीकृत करना तथा त्रिभुजों से संबंधित निम्नलिखित महत्वपूर्ण गुणों के बारे में जानते हैं। एक एक त्रिभुज का बाह्य कोण उसके दोनों अभिमुख अंतः कोणों के योगफल के बराबर होता है। दो, त्रिभुज के तीनों अंतः कोणों का योग 180 डिग्री होता है। तीन, त्रिभुज की किन्हीं भी दो भुजाओं की लंबाइयों का योग तीसरी भुजा की लंबाई से अधिक होता है। चार, एक समकोण त्रिभुज में कर्ण पर बना वर्ग शेष दो भुजाओं के वर्गों के योगफल के बराबर होता है। ये चारों गुण यहाँ चार आकृतियों की सहायता से दर्शाए गए हैं। पहले त्रिभुज त्रिभुज XYZ में कोण एक और कोण दो अंतः कोण हैं तथा कोण तीन बाह्य कोण है। ये त्रिभुज कोण तीन बराबर कोण एक जमा कोण दो दर्शाता है। दूसरे त्रिभुज त्रिभुज XYZ में कोण एक जमा कोण दो जमा कोण तीन बराबर 180 डिग्री दर्शाया गया है। तीसरे त्रिभुज त्रिभुज ABC में भुजा A जमा B C से बड़ी है, ये दर्शाया गया है। चौथा त्रिभुज त्रिभुज ABC एक समकोण त्रिभुज है, जिसमें B वर्ग जमा A वर्ग बराबर C वर्ग दर्शाया गया है। त्रिभुजों की सर्वांग समता वाले अध्याय में हमने देखा था कि एक त्रिभुज प्राप्त किया जा सकता है यदि उसके निम्नलिखित माप समूहों में से कोई एक दिया हुआ है। एक, तीन भुजाएँ, दो दो भुजाएँ और उनके बीच का कोण, तीन, दो कोण और उनके बीच की भुजा, चार, समकोण त्रिभुज के लिए कर्ण और एक पाद यानी लेग।
अब हम इन अवधारणाओं का त्रिभुजों की रचनाओं में प्रयोग करेंगे। पृष्ठ 213 दस दशमलव चार। एक Tribhuj की रचना जब उसकी तीनों भुजाओं की लंबाइयाँ दी हों। SSS Kasauti. इस अनुच्छेद में हम त्रिभुजों की रचना करेंगे जब उसकी तीनों भुजाएँ ज्ञात हों। पहले हम इसकी एक रफ आकृति खींचते हैं, जिससे उसकी भुजाओं का कुछ अनुमान लग जाए और फिर तीनों भुजाओं में से एक भुजा लेकर रचना प्रारंभ करते हैं। निम्नलिखित उदाहरण को समझिए। उदाहरण एक। एक Tribhuj ABC की रचना कीजिए, जबकि AB बराबर पाँच सेंटीमीटर, BC बराबर छह सेंटीमीटर और AC बराबर सात सेंटीमीटर दिया है। हल, चरण एक। पहले हम दी हुई मापों की एक रफ आकृति खींचते हैं। इससे हमें आगे बढ़ने में सहायता मिलेगी। आकृति दस दशमलव तीन एक। यहाँ एक Tribhuj ABC दिया गया है, जिसमें AB बराबर पाँच सेंटीमीटर, BC बराबर छह सेंटीमीटर और AC बराबर सात सेंटीमीटर है। चरण दो, छह सेंटीमीटर लंबाई का रेखाखंड BC खींचिए। आकृति दस दशमलव तीन दो। चरण तीन, बिंदु B से बिंदु A पाँच सेंटीमीटर की दूरी पर है, अतः B को केंद्र मानकर और पाँच सेंटीमीटर त्रिज्या लेकर एक चाप खींचिए। अब A इस चाप पर कहीं स्थित एक बिंदु है। यह ज्ञात करना हमारा काम है कि A बिल्कुल ठीक इस चाप पर कहाँ है। आकृति दस दशमलव तीन तीन। चरण चार, C से बिंदु A सात सेंटीमीटर की दूरी पर है, अतः C को केंद्र मानकर और सात सेंटीमीटर त्रिज्या लेकर एक चाप खींचिए। A इस चाप पर कहीं स्थित होगा, हमें इसका पता लगाना है। आकृति दस दशमलव तीन चार। पृष्ठ दो सौ चौदह। चरण पाँच, ए को खींचे गए इन दोनों चापों पर स्थित होना चाहिए, अतः यह इन दोनों चापों का प्रतिच्छेद बिंदु है। इन चापों के प्रतिच्छेद बिंदु को ए से अंकित कीजिए। AB और AC को जोड़िए। अब Tribhuj ABC तैयार है। आकृति दस दशमलव तीन पाँच। यहाँ आकृति दस दशमलव तीन एक से पाँच तक एक साथ दिखाई गई है।
इन्हें कीजिए। आइए अब एक अन्य Tribhuj DEF की रचना करें, जिसमें DE बराबर 5 सेंटीमीटर, EF बराबर 6 सेंटीमीटर और DF बराबर 7 सेंटीमीटर है। Tribhuj DEF को काटकर उसे Tribhuj ABC पर रखिए। हम देखते हैं कि Tribhuj DEF Tribhuj ABC को पूर्णतया ढक लेता है, अर्थात उसके साथ संपाती हो जाता है। ध्यान दीजिए कि इन दोनों त्रिभुजों की रचना दी हुई तीन भुजाओं से की गई है। इस प्रकार यदि एक Tribhuj की तीन भुजाएँ दूसरे Tribhuj की संगत तीन भुजाओं के बराबर हों तो दोनों Tribhuj सर्वांग सम होते हैं। यह SSS सर्वांग समता नियम या कसौटी कहलाता है, जिसे आप पिछले अध्याय में पढ़ चुके हैं। सोचिए, चर्चा कीजिए और लिखिए। एक विद्यार्थी ने एक ऐसा Tribhuj खींचने का प्रयत्न किया जिसकी रफ आकृति यहाँ दी गई है। पहले उसने QR खींचा, फिर उसने Q को केंद्र मानकर और 3 सेंटीमीटर त्रिज्या लेकर एक चाप खींची तथा R को केंद्र मानकर और 2 सेंटीमीटर त्रिज्या लेकर एक अन्य चाप खींची, परंतु वह P नहीं प्राप्त कर सका। इसका क्या कारण है? इस प्रश्न से संबंधित Tribhuj के किस गुण को आप जानते हैं? क्या ऐसे Tribhuj का अस्तित्व है? त्रिभुजों के इस गुण को याद कीजिए। किसी Tribhuj की दो भुजाओं का योग सदैव तीसरी भुजा से बड़ा होता है। यहाँ रफ आकृति 10.4 दी गई है। आकृति 10.4। यहाँ एक Tribhuj PQR दिया गया है जिसमें PQ बराबर 3 सेंटीमीटर, QR बराबर 6 सेंटीमीटर और PR बराबर 2 सेंटीमीटर है। सोचिए, क्या यह सही है? सही है? अभी आप सुन रहे थे Kaksha-7 की गणित की ध्वनि पाठ्यपुस्तक। कार्यक्रम समन्वयक डॉक्टर राजेश कुमार निमेश, वाचन स्वर गौरव मारवा, तकनीकी समन्वयक बटिलैंग लिंगडो, तकनीकी सहायक विकास सांगवान, निर्माण सहयोग सौम्या मलिक, निर्देशन व निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति CIET NCERT नई दिल्ली, भारत।